हेई हैं अब्रिवन वेलकम बाग सो आज हम बात करने वाले हैं breakfast counter के बारे में जैसा कि हम और आप दोनों ही जानते हैं कि breakfast counter आजकल कितना ट्रेंड में हैं हर खुछाता है यार किचन में कही न कहीं ऐसी space निकल जाए कि breakfast counter हम बना पाएं सबसे पहले बात करते हैं कि यार हमें breakfast counter बनाने से क्या फायदे हो रहा है एक तो अगर आपका छोटा kitchen भी है तो आपको एक extra space मिल रहा है to work on एक extra slab मिल रहा है जहां पर अपना काम और कर सकते है और सेकंड चीज़ क्या है breakfast counter की वजह से न किचन में एक बहुत अच्छी openness क्रेट हो जाती है विकार हम क्या करते हैं अगर हमने renovation कराना है आपकी छोटी सी entry है to entry in the kitchen and side में है wall जो common wall है kitchen की and dining की तो अगर हम वो wall break करके आपको breakfast counter का एक provision देते हैं तो जो kitchen की अंदर है वो openness आ जाती है जिसकी वजह से illusion भी create होता है कि आपका kitchen काफी बढ़ा है तो ये बहुत ही अच्छा चीज़ है लेक आपको एक extra slab मेल रहे to work on और साथी साथ आपकी kitchen बड़ी लगने का illusion भी create हो जाता है तो breakfast counter बहुत ही अच्छा तरीका है अब बहुत सारे type के breakfast counter होते हैं अभी पता है हम सब चानते हैं कि यार हम breakfast counter net से search करके बनवा सकते हैं बट फस्ते कहां पे है उसकी standard height कितनी होनी चाहिए standard width कितनी होनी चाहिए कौन से टाप के breakfast counter होते हैं, कैसे-कैसे हम लोग उसको use करते हैं, वो सारी चीज़े, तो बहुत सारी चीज़े हमें हम अज डिसकर्स करने वाले हैं, actually हम सारे ही breakfast counter आज इस वीडियो के अंदर cover करने वाले हैं, तो वीडियो होने वाले हैं, बहुत ही informative, तो वीडियो को एं तक ज़रूर तेखना, I am Architect Bhavi and you are watching Architects World, so guys, let's start with the video, okay, सबसे पहला breakfast counter आता है, without storage, कई आपने देखा होगा कि क्या होते हैं, मेरे पास दना entry है, वहाँ एक पिलर है, then entry है, और फिर एक और वाल है, हमने वह वाल प्रेक करके, एक आपको extra storage दे दिया है, एक extra slab दे दिया है, to work on, अब क्या होता है, मेरे पास space कम है, तो हमें नीचे पैया लचने की space चाहिए, इसलिए हम उसके नीचे कोई cabinets नहीं दे सकते हैं, तो उसको हम बोलते हैं, breakfast counter without cabinet, जहां पर हमने फट्टा लगाया है, ऐसे L शेप में, अब कॉस एक extra support चाहिए लेगा, ऐसे L फिर ऐसे उतर जाएगा, जो यह आपका L है यह आपका granite में भी हो सकता है, marble में भी हो सकता है, इसे हम लोग wooden finish में, यानि की vineyard में भी finish कर सकते हैं, अब इसकी height कितनी होती है, तो इसको आप kitchen की standard height पर रख सकते हैं, यानि की 2.9 inch पर, अगर मैं बद करों कि कितना wide होना चाहिए है, तो हमारी plate अराम से आजाए है, तो minimum to minimum 16 inch होना चाहिए है, 16-20 inch तक एक perfect ratio है किसी भी breakfast counter को without storage use करने के लिए, इसका main purpose क्या है, सिर्फ आपको बैटके खाना खाना है, मेंचे कोई storage नहीं है, तो हमें लेक्स की space वहाँ पर देनी है, तो इस case में आपका जो width होगा वो 16 inch होना चाहिए, आपके बस एक ratio है, 16-20 inch की and जो height होगी वो standard height, आप जो आपकी kitchen की height है 2 feet knowledge वो आप रख सकते हैं, तो second type of breakfast आते है, breakfast counter with storage, जहां पर आपका नीची storage भी है, अब तो इसका multi ये तो बहुत सादा multipurpose हो गया, कि नीची में पर storage में एक्स्टा मिल रही है, उपर slab में मिल रही है और एक साद डिफिक्स counter में मिल रही है, तो इस case पे हम क्या करते हैं, अपकोस आपकी जो height है वो standard रहे की 2 feet 9 inch, लेकिन जो platform है, हमारा standard platform होगी 24 inches का, बट इस case में वो platform होना चाहिए आपका 3 feet 3 inch तक, वो किस लिए, जो 24 है वो आपका normal platform है, जिसमें आपकी storage है, जो बाकी है आपका 3 feet 15 inch वो आपकी legs की space है, अब इस case में आप 3 feet तक भी वो ले सकते हो, क्या कहते है उसे counter, उस case में जो आपकी नीचे की storage है, उसे आप narrow कर दो, उसकी जो depth है वो 2 feet ना रखके 18 inch कर दो, या फिर और भी कम तो इस case में जो आपका width slab का size है, इसकी सादा play कर सकते हो, कि आपके बास कितना अच्छा space है, अगर space कम है, तो सिफ 30 inch ही निकालो, सिफ 30 inch अपना counter रखो, लेकिन जो आपकी storage होगी, उसको आपको narrow करना पड़ेगा, जो उसकी depth होगी, उसको सिफ 1 feet का कर दो, और उपर अपना space यूज़ कर लो, तो आप इस तरीकी से कम space में भी, बस थोड़ा सा compromise करना पड़ेगा, depth में storage की, और राम से आ जाएगी, अब हम बात करते हैं, next type की जो की होता है, uplifted breakfast counter, इस case में क्या होता है, कि जो भी मेरी kitchen का standard slap चल रहा है, वो standard height पर है, यानि कि 2 feet 9 inch पर है, लेकि में जहाते हूं कि जो मेरा breakfast counter है, वो stand out करे, वो लगे कि हाँ, इस kitchen का पार्ट नहीं है, वो breakfast पार्ट है, वो breakfast counter का एक अलग separate पार्ट है, तो उसके हम लोग क्या करते है, breakfast counter की height को increase करते है, तो अगर मेरी standard kitchen slab की height है, 2 feet 9 inch, तो मेरी breakfast counter की height होती है, 3 feet 13 inch, इसके अंदर हम जो bar stools होते है, raised stools, वो वले stools हम इसमें use करते है, तो third type होती breakfast counter की, raised up breakfast counter, 4 type की 4 type होता है, मारा step 1 breakfast counter, इसमें हमने क्या किया हुआ है, अब इससे हम अपना previous वले example उठा के लेके आते हैं, जिसमें हमने सोचा था कि जो मेरा slab है, वो 30 inch wide का है, तो इसकेस में हम क्या करते है, आपकी storage चाहे कितने भी हो, आप इसकेस में अपनी storage पूरी 2 feet की use कर सकते हो लेकिन हम क्या करेंगे, हमारा हम स्पेस, जैसे कि आपको example में दिख रहे हैं, कि जो हमारा space है, वो हमने slab utilize कर लिया, जो मेरा slab का space 24 inch use ना होके, उसे 18 inch का open usage दे दिया, बाकी को मैंने एक और platform बना दिया, अब ये platform और मेरे platform में कोई गैप नहीं होगा बीश में, लेकि होता step 1 breakfast counter, इसके फायदे क्या होते है, सबसे पहला फायदा कि जो आपकी under counter storage है, उसमें कोई impact नहीं पर रहा है, वो अभी भी 2 feet depth की ही है, and second चीज, आपको थोड़ा सा compromise करना पड़ा है, तो वो करना पड़ा है top पे, अब top पे क्या हो रहा है, आपको 2 feet की जगा 18 inch आगे मिल रह तो यह भी काफी अच्छा तरीक है, जब आपके पास पता कि यह option उन लोग बिल्कुल बेस है, जब आपे kitchen छोटी हो, आपको storage भी चाहिए, लेकिन वो openness kitchen के अंदर भी चाहिए, तो उन लोगों के लिए बिल्कुली perfect solution है, आप इस case में असानी से जा सकते है, and I trust में आपको बहुत सारे advantage ही मिलेंगे, बस छोटा साथ disadvantage है कि आपका platform का space है, वो 6 इंची खराब हो रहा है, पर वो 6 इंची आपका breakfast में use भी हो रहा है, तो हम साथ-साथ, ना तो हम फायदे में, ना ही हम नुकसान में, इस ना ही पाती है, step down breakfast counter, सब्सक्राइब मेरा जो standard height है kitchen का, वो है 2,9 इंच, लेकिन अब मेरे साथ, मेरे घर में बच्चे हैं और बुड़े हैं, जिनको problem होती है कि जो भी standard चीज़े हैं, उससे हटकी नहीं करना, तो उनको कहा है, जो उनकी dining table की standard height है 30 इंच, उसी height पर उनको अपना breakfast counter चाहिए, तो ये possibility भी बहुत असानी से हम create कर सकते हैं इसमें क्या होता है, जो हमारा working counter है, वो raised रहता है और breakfast counter मेरे डाउन हो जाता है, इसमें आप जो standard height है dining table की 30 इंच, उस height पर अपना breakfast counter चाहिए असानी से बना सकते हैं, और ये perfect है अगर आपके घर में बच्ची हैं और बुड़े हैं, जिने problem होती है, उपपर चड़के और अब एक और इसके बार चुमी टाइप आती है, वो आती है raised up breakfast counter, raised up में क्या होता है, इसको हम two step भी बोलते हैं, raised up भी बोलते हैं, बहुत सारे नाम हैं इसके, तो इसमें हम लोग क्या करते हैं, of course, इसमें क्या करते हैं, आपका normal slab है 24 इंचिस का, उसके बार हम ने इसके उपर एक और slab बना दिया, dummy part है, अंदर से hollow रहेगा विकास पायर जाने की space है, तो आपको ये दो counter नजर आएंगे, एक counter आएगा हमारा 2 feet 9 inch पे, standard height पे और एक और counter आएगा हमारा 3 feet 3 inch पे, तो ये ऐसे दो step नजर आएंगे, इसको इसलिए हम two step भी बोलते हैं, और वो भी, अब इससे क्यों होता है, ये आपका breakfast counter बिलकुल separate कर देता है, इस case में आप अपने breakfast counter के सामने stove भी लगा सकते है, यहां पे cooking हो रही है, और यहां पे serve हो रहा है, तो जो ये level है, वो level maintained भी हो गया, अब इसकी वज़े से, जो भी cooking की heat है या कुछ है, वो इस इंसान को impact भी आपका काम भी हो जाएगा, तो ये ता हमारा next, अब इसमें, अब आपका सब में question रहा हो कि हमारी standard दो लोगे कितना बड़ा breakfast counter होना चाहिए, तो अगर आपको दो लोगे perfect sitting चाहिए, तो जो आपका counter है, वो at least 4 feet का बड़ा होना चाहिए, 4 feet wide ऐसे होना चाहिए, और ऐसी मे different different types of breakfast counter आपके दिसकर्स करें, उसमें मैंने mention किया है, किस में कितना होना चाहिए, तो इसमें 24 इंची मेरा slab रहेगा, और ये है, इसको हम ले सकते हैं 15 इंची का, अब कईबर हम लोग क्या करते हैं, अगर in some cases, जहां पे मेरा space ना बहुत काम है 15 इंची की या नहीं, तो इस आप कर सकते हैं, लेकिन इस case में stove नहीं आएगा अगा, अगर stove आ रहे है, तो stove को 24 इंची क्लियर चाहिए, और अगर आप वो नॉर्मल वर्किंग स्लाब ही यूज करें तो उस case में, आप 24 में 3 इंच अंदर भी जा सकते हो, I think I'm clear here, okay, if नहीं कुछ भी अगर doubt है, तो please comment below, I try my level best, कि में within 24 hours आपको reply कर पाऊं वर्ना ऐसा नहीं होता कि में revert ना करो, and I also share my whatsapp number with you, तो अगर कुछ भी query है, कुछ भी पूछता है, छोटी बटी information भी चाहिए, तो I'm readily available, आप कभी भी whatsapp करके मुझसे वो चीजे पूछ सकते हैं, so अभी जितने भी हमने options आपे discuss करें, जो सारे options मेरे follow हो सकते हैं, L-type kitchen में और पैलर kitchen में, अगर एक और kitchen की ताइप आती है, island kitchen, तो island kitchen में हमें किस ताइप का breakfast counter रखना जाहिए, अब मेरे जैसा कोई लोग हो, जिसको काफी lavish kitchen मिली हो, island, तो वो चाहता हो, कि मेरे dining बिना island हो, ताकि मजा आजा है, kitchen की जो लोग kitchen में भी breakfast counter बना सकते हैं, वो दो टाइप की होते हैं, उन लोगों के लिए जिनको नहीं पता हो कि island kitchen होती क्या है, island kitchen वो होती है, जहां मारे पस, इस sideby slab है, इस sideby slab है, लेकि में बस बीच में भी slab है, to work on, अब जो इस slab है, इस पे आपका stove भी हो सकता है, working counter भी हो सकता है, व सकते होला slab है, ये दो टाइप से इसमें हम breakfast counter बना सकते हैं, एक बना सकते हैं, horizontally और एक बना सकते हैं, vertically, अगर आपकी kitchen में space horizontal जादा है, और हमेशा याज़ दखना, island kitchen हो, या कोई भी kitchen हो, अपने passage को at least 3 feet clear रखना ही रखना है, उससे कम मत करना, जादा तो आप कितना भी कर सकते हैं, लेकिन 3 feet at least लेको ताकि दो बन देना opposite direction में काम कर सके, okay, तो yes, अगर में बात करो, horizontal, आपके पस horizontal space बादा है, suppose, मेरा slab 2 feet का, 3 feet का passage है, fit 24 inch का मेरा stove बला area है, और उसके बार में पस काफी अच्छा space है, कि मैं इस site पे अपना breakfast counter बना सकते हो, तो उसका best option ये है कि आ आप ये असानी से बना सकते हो, आपको सिर्फ एक platform में ने raised up किया है, और आपकी kitchen में बिना कुछ खर्चा किया है, बिस छोटा सा design element डाला है, like design element भी एक working element डाला है, और आपकी kitchen लगे कि बितनी अच्छी तरह किसे आपने उटिलाइस किया हुआ है, तो आप सेंटर में भी अराम से breakfast counter दे सकते हो, काफी अच्छा लगता है, काफी प्यारा लुक आता है, अराम से नहीं पर आपका cooking को रहा है, बहुत easy हो जाता है, and second case, अगर आपके पास vertical भी space है, और horizontal भी space है, तो आप अपने kitchen platform को, sorry breakfast, sorry breakfast platform को L में भी घुमा सकते हो, जैसा कि आपो screen पर दिखाई अप इसमें भी आप वो दोनों चीज़े कर सकते हो, like platform को अप भी कर सकते हो, low तो it's up to you, like जो up and low, up and down concept है, वो अप हर चेगा फोलो कर सकते हो, चाहे पैलर kitchen हो, L kitchen हो, island kitchen हो, कोई भी kitchen हो, वो सारे सारे चीज़े सब में फॉलो हो सकते हैं, but आपको आपको आपके कर सकते हो, बाकी सारे चीज़े बिल्कुल सेम रने वाली है, okay, अब लास्ट option शेयर करते हैं, कि अगर island में आपको चाहिए, कि मेरा पास पेस जो है, kitchen हो वो वर्टिकल है, तो उस केसमें हम क्या करते हैं, मैंने अपना तीन से चार फिट रख लिया stove के लिए और उसके अब लग सकते हो, आपको लो करना है, breakfast counter तक 3 इंच, तो 2 फिट 6 इंच का breakfast counter बना सकते हो, height from flow level, अगर अब करना है, तो 3 फिट 3 इंच का कर सकते हो, height from flow level, 3 फिट 3 इंच, तो ये तीनों केसी अपर अराम से follow कर सकते हो, किसी भी type के kitchen में and breakfast counter से, trust me, आप छोटा से element एड़ होत अच्छा होता है, अब ज़रूरी नहीं है कि usage सिर्फ breakfast खाने के लिए ही हो, आप chopping कर सकते हो, अराम से बैच सकते हो, और करना कोई guest आये हो, तो वो अराम से like, serve भी हो रहा है, बाते भी हो रही है, बहुत साथा easy हो जाता है, and kitchen में बहुत अच्छी openness create होती है, जो बहुत ही लगता है, और बहुत ही सुन्दा लगता है, अब एक छोटी सी pro tip देते हैं, कि suppose मेरी L-type की kitchen है, तो L-type की kitchen कितनी बड़ी होनी चाहिए, कि मेरे पास breakfast counter आज़े, तो अगर मैं normally आप से बात करूं, तो तीन फिट का पैसे छोड़ो अंदर जाने के लिए, उसके बाद एक ल तो उसमें breakfast counter असानी से ले सकते हो, जो 2 feet slab का है, वो इसमें breakfast counter में utilize होना है, अगर बात आती है, आई kitchen या पैलर kitchen तो उस case में क्या होता है, आपका 2 feet slab है, बीच की space at least 6 feet होनी चाहिए, फिर एक और slab होना चाहिए, because मैं देखा है, बहुत सारे builder floors होते हैं, उसमें हमें kitchen में slider ह तो जब जहां पे slider है, it means, बीच का passage या दो 5 feet है या 6 feet है, तो अगर बीच का passage दोनों slab के, बीच का passage अराम से 5 feet या 6 feet है, तो उस case में भी आपका असानी से 4 feet का breakfast counter आ सकता है, because 6 feet का passage है, and 2 feet ये, 2 feet ये, आपके kitchen 10 feet wide है, तो इस case में आप असानी से 3 feet, like 2 feet तो आपका वो ले ल एक side का slab, कि बाद 3 feet का, यानकि 5 feet आप विटलाइस कर रहे हो अपना एक slab में और opening में, बाकि जो आपका 5 feet है, उसको आप यूस कर सकते हो अपना breakfast counter में, so guys, that's all for the video, I hope, video आपको informative लगी हो, if लगी है, तो comment below, अपने friends, family के साथ, ज़रूर शेर करना, अगर किसी की भी help हो सकत है, तो it's free, video बिल्कुल free है, आप किसी की साथ भी share कर सोते हो, thank you guys for watching, keep supporting, keep loving,